नमस्कार, आइए आज बनाते हैं चाशनी वाली meethisiwaiyan. इसके लिए एक कटोरी ड्राई रोस्टेड सेवइयाँ और तीन चौथाई कटोरी चीनी ले लीजिए। दस काली मिर्च, पाँच लौंग, चार छोटी इलायची, एक पिंच केसर की ले लीजिए। साथ में कुछ काजू, बादाम, गोले के टुकड़े और पिस्ता ले लीजिए। काजू बादाम के दो दो टुकड़े कर लीजिए। कढ़ाई में दो टेबलस्पून घी गरम करके लौंग, इलायची और काली मिर्च डालें। साथ में सभी ड्राई नट्स को डाल दीजिए और लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिए। देखिए नट्स भुन चुके हैं। हमने एक कटोरी सेवइयाँ ली हैं, इसलिए उसका डबल दो कटोरी पानी डाल लीजिए। अब ढक्कन लगा दीजिए और तेज़ आंच करके उबाल आने दीजिए। ढक्कन हटाएं, देखें पानी उबल रहा है। अब चीनी डाल दीजिए और चीनी को मेल्ट होने तक लगातार चलाइए। अब केसर और कुटी इलायची डाल दीजिए। साथ में रोस्टेड सेवइयाँ भी डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए। ढककर 10 से 12 मिनट धीमी आंच पर पकाएं। 12 मिनट बाद ढक्कन हटाएं, देखिए meethisiwaiyan बन गई हैं, लेकिन सेवइयों में हल्का गीलापन है। इन्हें फ्लेम ऑफ करके पाँच मिनट के लिए इसी तरह ढका रहने दीजिए। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाकर देखें, लीजिए हमारी सेवइयाँ अच्छी तरह से बनकर तैयार हैं। तैयार सेवइयों को डोंगे में सर्व करें और रक्षाबंधन त्यौहार का आनंद उठाएं। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment, share, subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।